में प्लेस वन क्लास के मैच सब्जेक्ट के चैप्टर नमबर फाइव कॉंप्लेक्स नमबर की एक्सराइज 5.1 के क्वेस्टर नमबर 11, 12, 13 को सोल करेंगे यहां पर क्या कहता है find the multiplicative inverse of each of complex number given यहां पर जो complex number यह वे हैं उनका हमने multiplicative inverse निकालना है तीखिए हमने आपको introduction में बताया था कि अगर हमार पास z कोई complex number है तो z का जो inverse होता है वो क्या होता है? z का conjugate divided by z के modulus का square यह value हमने find out करनी है तो हम यहां पर माल लेते हैं, let z is equal to 4 minus 3 of iota, हमने इसको complex number z माल लिया, z का conjugate क्या होगा, conjugate में हम क्या करते थे, iota वाले value के sign क्या कर देते हैं, change कर देते हैं, तो यह हमारे पास क्या बन जाएगा, 4 plus का 3 iota, चेक है, इसके बाद अगर हमने modulus निकालना है, तो modulus क्या होता था हमारे पास, real part का square plus, real part का square plus imaginary part का square, यह तो होता था, means real part, हमारे पास क्या है, 4 का square plus minus 3 का square, क्या बन जाएगा, 4 का square 16 plus 9 हो गया, यह हो गया हमारा modulus of z, अगर मुझे, means root 25, अगर मुझे modulus का square बताना है, तो इसका square root हटा दीजिए, यह value कितनी हो जाएगी, 25, this is modulus z square, अब हमें निकालना है, inverse, तो देखी, inverse कैसे निकलेगा, z inverse, value क्या है हमारे पास, z conjugate, divided by, modulus square, conjugate की value हमारे पास क्या आएथा, 4 plus 3 आएटा, divided by, यह हमारे पास कितना हो गया, 25, अलग-लग लिखेंगे हम इसमे, that is 4 upon 25 plus 3 upon 25 आएटा, यह हमारे पास क्या हो गया, इसका inverse हो गया, अच्छा कई बारी अगर माल लीजिए हम यह भूल जाएं, formula भूल जाएं, तब हम किस तरीके से कर सकते हैं, इसका inverse अगर हमने निकालना है, z हमारे पास, देखी, 4 minus 3 आएटा है, तो z inverse क्या होगा, 1 upon 4 minus 3 आएटा, ठीक है, क्या करें इसको, rationalization कर दीजिए, 4 minus 3 आएटा को, 4 plus 3 आएटा से मैंने multiply कर दिया, और 4 plus 3 आएटा से क्या कर दिया, इसको divide कर दिया, उपर multiply होगा, that is 4 plus 3 आएटा, नीचे, A plus B into A minus B, means A का square, minus 3 आएटा का square, B का square, उपर तो 4 plus 3 आएटा है, नीचे देखे, 4 का square, 16, minus 3 दिया, 9, आएटा स्केर, अब आएटा स्केर की value क्या होती है, आएटा स्केर is equal to minus 1, 4 plus 3 आएटा, यहाँ पर minus 1 पूट करेंगे, तो plus का हो जाएगा, means 16 plus 9, तो यह value कितनी बन जाएगी, 25, आएटा स्केर की value minus 1, यह plus का होगा, 16 plus 9, यही तो value आगी है, मार पास, अलग लग करेंगे, तो 4 upon 25 प्लस का 3 upon 25 आएटा, यह value आगी, कई बारे अगर बाइचान साब भूल जाएं, तो बहुत असान तरिके से आप इसका inverse से निकाल सकते हैं, चलिए, अब हम question number 12 पे दखते हैं, इसमें भी हमने z क्या माल लिया, this is root 5 प्लस का 3 आएटा, तो पहले हम क्या निकालेंगे, conjugate, conjugate निकालेंगे, root 5 प्लस का 3 आएटा का conjugate, root 5, sign change कर दीजी, minus 3 आएटा हो जाएगा, now, what is z modulus का square, अब की बार मैं square root लिखनी रहा हूँ, पहले मैंने square root लिखा था, square root नहीं निकाला, direct उसका square root हट जाएगा square में, real part का square, means root 5 का square, plus 3, imaginary part हमार पास कितना है, 3, 3 का square, यही तो होगा, अगर akela modulus लेते, तो इसमें square root लेना पड़ता हमें, यह value कितनी हो जाएगी, 5, root 5 का square, plus का 9, that is 14, so modulus of z square is equal to how much, 14 हो गया, अब हमें निकालना है, z inverse, z का conjugate divided by modulus का square, conjugate value हमार पास क्या आई थी, root 5 minus का 3 एटा, and divided by how much, 14, तो value क्या बनगे हमार पास, अलग अलग करेंगे हम, root 5 upon 14 minus 3 upon 14 into आई टा, this is inverse of this complex number, देखा आपने बहुत ही असान है, इसको भी आप इस तरीके से निकाल सकते हैं, आपकी मर्जी आप किसी भी तरीके को अपना सकते हैं, बटर हमें standard इस form में से ही निकालना है, अगर भूल जाएं तो आप ये तरीका अपना सकते हैं, चलिए, अब हम 13 question करते हैं, question number 13, इसमें हमें जो complex number दिया हुआ है, अकेला minus से आयोटा दिया हुआ है, तो let z is equal to, आप इसको कैसे लिख सकते हैं, 0 minus आयोटा भी लिख सकते हैं, 0 प्लस आयोटा, 0 लिखे हैं ना लिखें, कोई फराख नहीं पढ़ता, अब हम निकाल रहे हैं, modulus का square, modulus का square निकालेंगे तो real part का square, real तो 0 है, 0 का square, plus imaginary part, imaginary part में हमारा पास क्या है, minus 1 का square, इसका coefficient क्या है, minus 1, 0 का square 0 हो गया, यह हमारा पास 1 हो गया, that is 1, अब Z inverse हमारा क्या होगा, conjugate divided by modulus का square, what is conjugate, conjugate में हमारा पास 0 प्लस आयोटा हो गया, and divided by 1, तो 0 लिखे आना लिखे, हमारे पास यह 0 प्लस का आयोटा ही रहेगा, that is आयोटा, तो minus आयोटा का, जो inverse है, वो क्या है, प्लस का आयोटा, चलिया, बहुत ही असान थे, तीनों क्योंस बहुत असान थे, और आपने बड़ी असानी से इनके multiplicative inverse निकालने सीख लिए, चलिए इस वीडियो में इतना ही, next वीडियो में अगले क्वेस्टन के साथ फिर मिलते, तब तक ये लिए जय हिन जय भार